हाय फ्रेंड्स, तो Dunki का teaser या drop 1 जो भी कहे, मैंने 10 से 12 बार अच्छे से देख लिया, स्लो मोशन में देख लिया। teaser का जहाँ से शुरुआत होता है, एक रेगिस्तान से शुरुआत होता है एंड वहाँ पे कुछ इंसान का खुलिया भी एंड हड्डी भी पड़ा हुआ है। ये बहुत ही एक सीरियस इशू है एंड डेंजरस भी है। ये इसके वजह से इलीगल जो इमिग्रेशन हो रहा है, I think ये जब लंदन से वापस आएगा इंडिया में srk ने, उस टाइम का सीन है एंड वहाँ पे जान भी जा सकता है एंड बहुत आदमी का जान पहले गया है, वो दिखाने का कोशिश किया है। उसके बाद एक अनजान शख्स जो अपना शख्स है, अपना खुशी के लिए गोली चलाता है एंड यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो 6 आदमी यहाँ पे जा रहे हैं, लास्ट में भाग भी रहा है एंड पीछे एक बहुत ही इमोशनल गाना बज रहा है जो सोनू निगम का आवाज है। एंड अगर ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पे srk का बियर्ड लुक है, मतलब अभी srk का उम्र हो चुका है मतलब। एंड trailer में और जो srk है वो सब यंग है, तो इसका मतलब है ये कम से कम फ्लैशबैक सीन होगा, 10 से 12 या 20 साल भी हो सकता है बाद srk का क्या हिसाब है उस हिसाब से ये सीन दिया गया है। इसके बाद अगला जो आता है 3, 4, 5 movie जो ब्लॉकबस्टर movie है, PK, 3 Idiots, Sanju, Munna Bhai and Rajkumar Hirani. मतलब ये ब्लॉकबस्टर movie है, ये भी होने वाला है। एंड उसके बाद ये जो भुग्गू, इसका मम्मी अपना दादी के नाम से कसम खिला रहा है, तो लंदन जाने का सोचेगा तो दादी मर जाएगा, तो दादी मर जाता है। एंड दादी मर जाने के बाद जो ये सीन दादी को लेके जा रहा है वो सीन एंड यहाँ पे जो डांस हो रहा है srk, इस दोनों सीन को एक ही जगह से शूट किया गया है, क्योंकि इसका दीवार पे हम लोग देख सकते हैं यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया का भी नाम वहाँ पे है। मतलब ये गली में एक्चुअली वीसा बनता है, इलीगल वीसा, किसको किधर जाना है उस हिसाब से वीसा ये लोग बना के देता है। बुग्गू एक डॉक्टर है, उनका ड्रेस देख के लग रहा है डॉक्टर कोड है या डॉक्टरी का पढ़ाई कर रहा है, ये तो पक्का दिखाई दे रहा है। एंड साथ में इस फोटो को, इस सीन को अगर ध्यान से देखे तो 2-4 हिंट्स भी यहाँ पे आता है। कृष्णा, ये फोटोशॉप है, दिखाई दे रहा है, नाम है कृष्णा। एक्चुअली ये पंजाब का हिसाब से बना हुआ है। एंड वहाँ पे 2-4 चीज और लिखा है, tourist visa, PR visa, PNR visa, best offer only for today. मतलब एक लोकल मार्केट में जैसे होता है उस हिसाब से एकदम बना हुआ है। एंड चारों तरफ बस कार्ड है, ट्रैवल कार्ड, मनी एक्सचेंज है। मतलब एक गली में ये वीडियो गाना शूट हुआ है, एक फन कॉमेडी सॉन्ग होगा। एंड यहाँ पे अगर ड्रेस कोड दिखाई दे रहा है तो एक एक आदमी एक एक देश का फ्लैग है उसका ड्रेस कोड पहना है, बस srk को छोड़ के। एक काफी फन सॉन्ग होने वाला है।
एंड डांस स्टेप भी पूरा पंजाबी का डांस स्टेप लग रहा है। एंड उसके बाद यहाँ पे जो स्कूटी को लेके तीन आदमी जा रहा है, srk and Taapsee Pannu पीछे बैठा है। एंड यहाँ पे तो लिखा है बल्ली ने कैथरीन से शादी कर लिया। तो इसका एक मीनिंग होता है, आप फॉरेन में अगर परमानेंट वीजा पाना है तो वहाँ का लड़की से शादी करना पड़ता है। तो ये दिन बे दिन वही सपना देखता है, तो अपना साइकिल पे वो लगा के घूम रहा है। अगर इसको ढंग से देखा जाए तो इस सीन को बाकी सारे कैरेक्टर कोई ना कोई फाइल पे बिजी है मार्केट में। यहाँ पे ये लड़का को देख सकते हैं, मतलब ये भी अपना वीजा के लिए ट्राई कर रहा है। मतलब ये होता है एक बहुत बड़ा डायरेक्टर का कारनामा, जो बस मेन जो चार पांच कैरेक्टर है उसको नहीं, साइड में जितना छोटा छोटा चीज है हर चीज का ख्याल रखा है उन्होंने। मतलब एक एक फ्रेम को बहुत बढ़िया तरीके से शूट किया गया है। सीन को देखते हैं तो ये दिखाई देता है srk एक पहलवान फैमिली से बिलोंग करता है, जहाँ पे कुश्ती लड़ाई करता है। srk को भी कुश्ती आता है एंड srk एक आदमी को यहाँ पे उल्टा लटका देता है। और उसके बाद यहाँ पे देखा जाए taapsee pannu srk को ही उल्टा फेंक देता है। मीनिंग ये होता है srk एक कुश्तीगिर हो सकता है थोड़ा सा जो फान तरीके से देखा है, लेकिन तापसी एक पक्का कुश्ती उनको आता है। Boman Irani का लाकी चार्म कह सकते हैं, Boman Irani इस movie में भी है, वो एक प्रोफेसर का किरदार निभा रहा है। एंड यहाँ पे एक बहुत ही फैंटास्टिक सीन <laughs> लग रहा है, srk and Boman Irani अपना किसी कर लेगा दोनों को। एंड यहाँ पे srk को अगर ठीक से देखा जाए तो अपना बॉडी शॉडी बाइसेप ट्राइसेप बहुत बढ़िया तरीके से दिखाई दे रहा है। इस उम्र में भी सब है ठीक ठाक वो दिखाई दे रहा है। और साथ में बहुत सारे पहलवान अपना चड्डी में घूम रहा है और थ्री इडियट्स का याद देता है। एंड उसके बाद बोर्ड को अगर ध्यान से देखा है तो बोर्ड में लाभाटोरी लिखा है। लाभाटोरी का मीनिंग होता है टॉयलेट एक्चुअली। एंड बोर्ड पे और एक कोड वर्ड लिखा है, where there is a will there is a way, मतलब विदेश में जाने के लिए जो सही बात है, अगर इच्छा हो तो वो होगा ही होगा, ये लिखा है। यहाँ पे साइड में कनाडा का फ्लैग है एंड वहाँ पे और एक चीज़ है पीस ऑफ केक, मतलब कनाडा जाना बहुत इजी है। एंड <laughs> और इंग्लैंड के फ्लैग के नीचे क्या लिखा है, future of England is in this classroom, मतलब इस रूम से ही इंग्लैंड का फ्यूचर तैयार होगा, ये भी लिखा है। मतलब एंड टेबल पे अगर ध्यान से देखा जाए तो इंग्लैंड का फ्लैग है, मतलब पूरा यहाँ पे पढ़ के विदेश जाने का तैयारी होता है। एंड बहुत सारा किताब यहाँ पे रखा हुआ है, एक दो ट्रॉफी है, वर्ल्ड वो ग्लोब है, डिक्शनरी है, देख के जो लग रहा है। मतलब ये रूम बस जो गुलाटी जी पढ़ाता है विदेश जाने के लिए। एंड यहाँ पे जो बैस लगा है उसमें गुलाटी लिखा है। तो ये गुलाटी क्या मशहूर गुलाटी कपिल शर्मा शो का याद है ना, उसके साथ कोई सिमिलरिटी होगा जरूर कैरेक्टर में हो सकता है।
तो ये सारे डिटेल्स निकल के आता है। एंड उस रूम में ही ये पांच srk को लेके पांच पड़ता है। एंड उसके बाद vicky kaushal को थोड़ा सा दिखाया जाएगा, लेकिन मालूम नहीं क्यों teaser में दिखाई दे रहा है, क्योंकि विकी का तो स्पेशल अपीयरेंस था, लेकिन हमको नहीं लगता है विकी का स्पेशल अपीयरेंस होने वाला है जैसे teaser में दिखाई दिया, या वो मर जाता है विदेश में जाने के लिए। एंड उसके बाद एक जो सीन है, एक स्टेशन पे बस srk अकेला है एंड हार्डी नाम लिखा है वहाँ पे। I think जब विदेश में जाएगा हार्डी नाम लेके जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे srk का आउटफिट दिखाई दे रहा है। तो ये आउटफिट में बहुत सारे चीज शूट हुआ है एंड कुछ ऐसे जॉय कर रहा है, मतलब लंदन में पहुंच गए। असली movie का प्लॉट I think वो होने वाला है। एंड इस बैग को अगर ध्यान से आप लोग देखोगे तो यही बैग को पोस्टर में यूज किया गया है, ये आर्मी वाला बैग को। तो बहुत सारे डिटेल्स यहाँ पे निकल के आता है। एंड अगर कुछ डिटेल्स हमने मिस कर गया तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर सकते हो। एंड ये पांच, अगर इस फोटो को ध्यान से देखा जाए तो पांच को पांचों ड्रेस पहनाया गया है, मतलब किसी एक तरह का नहीं है इसमें, coat suit. And I think इसमें srk and Taapsee का क्या रिलेशन होगा, लव रिलेशन होगा या फ्रेंडशिप से लव में कन्वर्ट होगा, वो चीज़ बस movie देखने के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ये क्लियर होगा। And I think Rajkumar Hirani कुछ मास्टरपीस तो इसमें लेके आएगा, क्योंकि वो डायरेक्टर ही ऐसे मास्टरपीस वाला डायरेक्टर है। तो I think ये movie out of the track movie है जो हम लोग गेस नहीं कर सकते। बस इलीगल इमिग्रेशन का जो इफेक्ट होता है, उसका जो इमोशन होता है, कैसे आदमी मर जाता है, कैसे अपना देश में आने के लिए तड़पता है, वो चीज़ इसमें दिखाई देगा। I think emotionally connect होगा। एंड movie में दो चार गाना तो जरूर होगा। एंड movie थोड़ा लेंदी होगा क्योंकि इसका एक खास स्टोरी प्लॉट होगा जो rajkumar hirani अपना स्टोरी खुद लिखता है। तो movie का अगर teaser को देखा जाए तो teaser बहुत ज़्यादा डीप मीनिंग वाला है। एंड इस movie से I think कुछ नया रिकॉर्ड भी बनेगा जो फॉरेन एंड वर्ल्ड वाइड कुछ कलेक्शन का भी रिकॉर्ड बनेगा। एंड srk का अगर लुक देखा जाए तो ये जो हाफ स्वेटर srk ने पहना है अपना कुर्ता के ऊपर, इसको देख के पुराना जो टीम इंडिया का स्वेटर होता था ठंड के टाइम पे पड़ता था, जब ये सब बॉडी बिल्डिंग अपना टीम में नहीं आया था उस टाइम ऐसा स्वेटर पहनता था। एंड srk का पेन भी कार्गो पेन पहना है एंड साथ में फाइल है जो I think passport बनाने के बाद ये लोग सबका हाथ में फाइल है, सबका हाथ में, पांचों का हाथ में फाइल है, पांच कलर का है। तो ये देख के लगता है फाइनली इनको कुछ रास्ता मिल गया। उसके बाद अपना जॉय करते हुए ये लोग आ रहे हैं, जे आप लंदन जाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो srk का आंखों में चश्मा है, हाथ में घड़ी है।
And I think Vicky Kaushal इसमें एक एडुकेटेड बंदा का रोल प्ले करेगा जरूर, क्योंकि उनका लुक देख के ऐसा लग रहा है। एंड srk का 3 लुक इसमें है, एक पूरा क्लीन शेप वाला, एक बच्चा वाला रूप एंड एक बहुत ज़्यादा बियर्ड वाला जो पहले दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा डीप मीनिंग वाला स्टोरी से movie होगा। And Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, everyone, Boman Irani is so talented actor here. I think इस movie का ब्लॉकबस्टर होना तैयार है। आप लोगों को क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना। एंड वीडियो में कुछ पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल में नया है तो सब्सक्राइब कर देना। अगला वीडियो में फिर मिलते हैं गाइस।